एक ऐसा स्वास्थ्य केंद्र जिसकी बिल्डिंग तो है, लेकिन इलाज के लिए नहीं, बल्कि गाय रखने के लिए और भूसा रखने के लिए। ये स्वास्थ्य केंद्र कहलगांव प्रखंड अंतर्गत भोलसर पंचायत के भोलसर पश्चिम टोला का स्वास्थ्य केंद्र है, जो बन गया है गाय का गोहाल। इस स्वास्थ्य केंद्र जब से बना है तब से यह स्वास्थ्य केंद्र कभी खुला ही नहीं। समाज सेवी धनंजय पंडित ने बताया कि यह स्वास्थ्य केंद्र सिर्फ नाम का स्वास्थ्य केंद्र है। इस विषय में कहलगांव अनुमंडल प्रभारी को लिखित में शिकायत की गई, लेकिन आज तक कोई भी सुनवाई नहीं हुई। इससे इस गांव की जनता में काफी आक्रोश है। इस विषय में उच्च अधिकारी को भी लिखित में दिया जाएगा। ग्रामीणों ने बताया कि इस स्वास्थ्य केंद्र में भूसा, गाय का गोबर क्यों न रखे, जब ये स्वास्थ्य केंद्र कभी खुलता ही नहीं है।
ये स्वास्थ्य केंद्र आज तक नहीं खुला। जैसा कि मुझे मालूम है कि, कि 2003 से ये स्वास्थ्य केंद्र बनाया गया है और कभी भी किसी ने यहाँ के लोकल आदमी भी एक भी महिला या तो पुरुष नहीं बोला कि, कि यहाँ पर कभी एनएम आई है, एक भी बच्चे को दवाई दिया गया है। ये यहाँ का स्वास्थ्य विभाग का ये रवैया है, ये कब तक चलेगा समझ से बाहर की बात है।
इसका कभी लिखित लिखित आप सब शिकायत किए हैं क्या? या
देखिए, हम लोग बहुत प्रयास किए। इसके पहले जो अभी प्रभारी हमारे विवेकानंद दास जी हैं, इसके पहले प्रभारी थे, उनको लिखित में भी यहाँ से सूचना दिया गया था कि पश्चिम टोला भोलसर में, में जो स्थित नया टोला भोलसर है, वहाँ पर स्वास्थ्य उपकेंद्र जो है वहाँ ठप पड़ा हुआ है। यहाँ एक भी दिन कोई एनएम नहीं आई है। वहाँ का आप अपने स्तर से जांच करिए और जांच करके यहाँ विलंब एनएम को दीजिए। और ये एक स्वास्थ्य केंद्र का प्रभारी यहाँ से चले गए, अब दूसरा है, ये भी कुंभकर्णी नींद से सोए हुए हैं। आप देख लीजिए जिस तरह से जर्जर ये मकान चारों तरफ से हो गया है, कोई भी बच्चे यहाँ पर आएंगे खेलेंगे, कभी भी यहाँ पर बहुत बड़ा हादसा हो सकता है। ना यहाँ आपको आप कोई प्रतिनिधि से मतलब है, ना किसी को मतलब है, कहीं किसी को मतलब नहीं। आखिर जनता जो प्रतिनिधि।
भूसा तो आदमी सब हगता था, कुत्ता बिल्ला हगता है था वो तो इसीलिए साफ करके रखा है सबने, जैसे चू रहा है तो खाली है तो मतलब धरता है।
यहाँ पे आई थे कभी एनम तेनम?
कोई नहीं आ रहा है।
कोई नहीं आया, इसीलिए गाय बैल का रखे सामान।
तो कोई ना आता है, नहीं करता है कोई, तो कुछ नहीं हुआ है इसमें।
कभी नहीं आया।
ई जब से बनलो छौ कुछ चलले नहीं छौ।
आज तक कभी एनम एलो छै?
कभी नहीं।
बच्चा सबके सुई दै छै?
नहीं।
कभी नहीं सुई मिलो छै?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
दवाई उवाई?
कुछ नहीं, कहियो कुछ नहीं।
इस स्वास्थ्य केंद्र कभी खुला है उपकेंद्र?
नहीं, कभी नहीं खुला है।
आज तक कभी नहीं देखे?
नहीं।
या आशा एनम कोई नहीं है?
कोई नहीं है, आशा नहीं, एनम नहीं, डॉक्टर कोई नहीं बैठा है।
आज तक कोई नहीं देखे?
को नहीं।
बच्चा सबको सुई उई कहीं?
कुछ नहीं।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।